Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar786 में। आज के इस tarot card reading में हम देखने की कोशिश करेंगे आजकल आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनकी current feelings आजकल आपके लिए क्या रहती हैं। ओके व्यूअर्स, जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपके लिए, आप अपने पर्सन को विजुअलाइज करते रहें और जिस किसी को भी माइंड में रखते हुए आप इस रीडिंग को देख रहे हैं उसके लिए पॉजिटिव बने रहें। ओके, और मैं आपको बता दूं कि ये रीडिंग जनरल है, कलेक्टिव लेवल पर है, timeless है और सभी zodiac signs के लिए रहने वाली है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सब इस रीडिंग को देख सकते हैं और किसी के लिए भी देख सकते हैं। ओके व्यूअर्स, सो हमने यहाँ पर कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं आपके लिए और बॉटम में जो हमारे पास कार्ड आया है वो आया है the source, wow beautiful card. और बाकी सारे कार्ड्स भी बहुत ही पॉजिटिव हैं और जो कार्ड्स आए हैं वो हैं completion, ripeness, control, the lovers and thunderbolt. Okay, इस पर्सन को आजकल ऐसा लगने लगा है कि ये आपको कुछ भी बोलते हैं, किसी भी तरह की कोई भी गलत बात बोल दें, आप चुपचाप बर्दाश्त कर लेते हैं या आप पर कितनी भी बिजलियाँ गिराने की कोशिश करें अपने अल्फाजों से, फिर भी आप शांत रहकर इनके गुस्से को ठंडा कर ही देते हैं। और कभी-कभी तो ये जानबूझकर ही ऐसे अल्फाज यूज़ करते हैं ताकि आपको गुस्सा आए और आप इन पर गुस्सा करें और तभी आपके गुस्से को देखकर मुस्कुराएं, क्योंकि ये पर्सन आपको अपना ट्रू लवर मानता है। ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करता है। देख रहे हैं ना, थंडरबोल्ट है हमारे पास और उसके अपोजिट ही द लवर्स आया है। तो ये पर्सन इसलिए भी ऐसा करते हैं ताकि आप अपनी भड़ास निकाल सकें इस पर्सन पे, ताकि आपका दिल भी हल्का हो सके। बट ये पर्सन अनजान है शायद आपके प्यार से, क्योंकि आप इस पर्सन को अच्छे से समझ चुके हैं, आप इससे बहुत प्यार करती हैं। एक्चुअली आप दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं, इसलिए भी कभी-कभी इस पर्सन को ऐसा लगता है कि प्यार हद से ज़्यादा जब बढ़ जाए तो थोड़ा सा गुस्सा भी करना चाहिए, क्योंकि ये पर्सन चाहता है कि ऐसा ना हो कि आप इनकी प्यार की वजह से अपनी फीलिंग्स को दबा रहे हैं या आप इस पर्सन से कुछ चाहते हैं, इस पर्सन ने वैसा नहीं किया तो आप इससे कह ही नहीं रहे हैं, इनकी गलतियों को बता ही नहीं रहे हैं। तो ये पर्सन इसलिए भी आपको गुस्सा दिलाने की कोशिश करते हैं ताकि आप अपने दिल की बात इनके सामने रख सकें और अपनी भड़ास निकाल सकें और ये पर्सन फिर आपको प्यार से मना भी लें। तो ये इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप ना अपने गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, इसलिए भी ऐसा कुछ होता है आप दोनों के दरमियान। तो ये प्यारी सी नोकझोंक आप दोनों के दरमियान चलती रहती है और इस सब की वजह से ही आपके जीवन में रिपनेस है, आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां हैं। आप दोनों एक दूसरे को पाकर जैसे कि अपनी ज़िंदगी ही कंप्लीट कर चुके हैं। आप दोनों को ऐसा लगता है क्योंकि यहाँ ना कंप्लीशन का कार्ड भी आया है और द सोर्स भी है। आप दोनों के जीवन में बहुत सारी खुशियाँ हैं, आप दोनों खुशियों को ही अट्रैक्ट करते हैं, पॉजिटिव बने रहते हैं, एक दूसरे के लिए लॉयल हैं और ये पर्सन आप दोनों के बीच किसी तीसरे पर्सन को भी आने नहीं देना चाहता है। ये पर्सन चाहता है कि आप इसके होकर रहें। अगर यहाँ पर ना हमारे कुछ व्यूवर्स ऐसे हैं जो नो कांटेक्ट सिचुएशन में हैं, उनकी उनके पार्टनर से बात नहीं होती है, उन दोनों के बीच टावर मोमेंट आ चुका है। तो यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ क्लियरली आप दोनों के बीच पास्ट में जो कुछ भी रहा हो, नो कांटेक्ट हो, बट ये ज़्यादा दिन तक रहेगा नहीं। आप दोनों कांटेक्ट में आने जा रहे हैं क्योंकि ये पर्सन आपके लिए बहुत प्यार फील कर पा रहा है। द लवर्स की एनर्जी देख रहे हैं ना, आप दोनों ही एक दूसरे के सोलमेट हैं। ये पर्सन कितना भी आपसे जुदा रहे, अलग रहे, बट ये पर्सन ज़्यादा दिन तक अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पाएगा और आपकी तरफ खींचा चला आएगा। देख रहे हैं ना, कंट्रोल एंड ड्रिपनेस है, तो ये पर्सन अपनी फीलिंग्स को ज़्यादा टाइम तक दबा नहीं पाएगा। आपको खुशी देने के लिए, प्यार देने के लिए आपके पास चला ही आएगा। तो इस पर्सन को आपका प्यार अपनी तरफ खींच रहा है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप इस पर्सन की ज़िंदगी में रहेंगे तभी इसकी ज़िंदगी कंप्लीट होगी। तो ये पर्सन अपनी ज़िंदगी को कंप्लीट करना चाहता है, आपको अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहता है और वो इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पर द सोर्स आया है, कंप्लीशन आया है। तो इस पर्सन को ऐसा लगता है कि रियल हैप्पीनेस आप ही हैं इस पर्सन की। जब आप इसकी ज़िंदगी में रहते हैं तभी इसकी ज़िंदगी में इसका लक काम करता है, इसकी ज़िंदगी में खुशियाँ आती हैं। आपके ही दम से इस पर्सन की ज़िंदगी में खुशियाँ हैं। जब ये पर्सन आपसे दूर रहता है तो इसको ऐसा लगता है कि इसका किसी काम में मन नहीं लग रहा, ये नेगेटिव होते चले जाते हैं और इनमें अगर जब पॉजिटिव आती है तो वो आपसे बात कर कर ही आती है। तो ये पर्सन आपसे बात करने के लिए तड़प रहा है आजकल। ये पर्सन मौका तलाश रहा है आपसे बात करने का। जैसे ही इस पर्सन को मौका मिलेगा तो ये पर्सन दौड़े चले आएंगे आपकी तरफ। ओके व्यूवर्स, सो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.